तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे काम बताने वाला हूँ, अगर आप वो काम कर लेते हो ना तो भाई आपका daily video बनाने का मन करेगा। वो क्या काम है? पहला काम तो यह है, जहां पर आप वीडियो बनाते हो, जो आपका सेटअप होता है वहाँ का इन्वायरमेंट कैसा है। अगर वहाँ का पॉजिटिव इन्वायरमेंट है, मतलब पॉजिटिव इन द सेंस कि वहाँ पर जो चीज़ें हैं, जो जैसा आपकी टेबल है, आपका लैपटॉप है, आपका मिनी प्लांट है, या आपका Mic है, या आपका लेंस है, या आपकी रिंग लाइट है, या आपकी लैंप है, जो इस तरह की जो चीज़ें हैं जो आप इक्विपमेंट्स यूज़ कर रहे हो, अगर वो सही तरीके से रखी हैं, ये जो आपके आसपास जो जो है बेड पड़ा है, या आपका किचन का सामान है, या ग्लास है, इस तरह की चीज़ों को आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको ये ऐसी चीज़ें होती हैं, अगर उल्टी सीधी पड़ी रहती है ना, जैसा गद्दा है उल्टा सीधा पड़ा है, रजाई है रजाई की जगह नहीं रखी है, तकिया है तकिए की जगह नहीं रखा है, तो हमारा ना वीडियो बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं करेगा। ये भाई मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। जब ये सब मेरा चीज़ें अनऑर्गेनाइज हो जाती है, मतलब जब इधर उधर पड़ी रहती हैं, पिलो का पता नहीं कहाँ है, ब्लैंकेट का नहीं पता कहाँ है, गिलास उल्टा पड़ा है, कोई चीज़ें धुली हुई रखी हैं, कोई चीज़ें बगैर धुली हुई रखी है, तो भाई बिल्कुल भी मन नहीं करता वीडियो बनाने का, बिल्कुल भी मतलब एक पॉजिटिव वाइब्स नहीं आती है हमारे अंदर कि हम यार अब वीडियो कैसे बनाएं, ना हमारे माइंड में टॉपिक्स चलते हैं, मतलब हम डिमोटिवेट हो जाते हैं और पड़े रहते हैं कंबल के अंदर। आज मैंने ये चीज़ समझी है, जब मैंने आज सब चीज़ सुबह ही उठते ही, क्योंकि अब मेरा वर्क फ्रॉम होम चल रहा है ऑफिस का, जब मैं बिल्कुल मॉर्निंग में जब उठा, साढ़े नौ बजे मैं उठ गया था, और उसके बाद जब मैंने सब चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड वे में करी, भाई ब्लैंकेट को उसको फोल्ड करके उसकी जगह पे रखा, पिलो को उसकी जगह पे रखा, कोई चीज़ यहाँ पे गंदी है उसको मैंने तुरंत तुरंत उसको साफ़ करके उसको मैंने जैसा गिलास है उनको धो करके मैंने यहाँ पर रखे हैं। तो मतलब जब सब चीज़ें मैंने एक ऑर्गेनाइज्ड वे में, लेंस यहाँ नहीं था वो कहीं और रखा था, मिनी प्लांट यहाँ नहीं वहाँ रखा था, लैपटॉप बंद था, ये यहाँ पर अपनी डेस्क पर नहीं थी, तो ये सब चीज़ें अनऑर्गेनाइज थी। जब मैंने इन सबको और एक ऑर्गेनाइज्ड वे में किया, सबको सबकी जगह दी, तो भाई एक अलग ही मोटिवेशन आई मेरे अंदर काम करने की, और एक अलग ही जज्बा सा मतलब आया कि नहीं यार, जब सब चीज़ ऑर्गेनाइज्ड वे में होती है ना, तो ऑटोमेटिकली हमारा मन करता है कि हम अब काम करें अपने यूट्यूब पर। तो इससे आप यही आइडिया लगा सकते हैं, आप इससे ये सीख ले सकते हैं इन बातों से कि अगर आपका कुछ स्टूडियो है, आपका जो भी सेटअप है, अगर वहाँ पर आपकी वीडियो बनाने का आपका मन नहीं कर रहा, तो कहीं ना कहीं उसमें ये खामियां हैं कि आपका जो इन्वायरमेंट है वो सही नहीं है। अब आप बोलोगे कि भाई आप भी daily video नहीं बनाते, तो वो यही कारण है कि चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड वे में नहीं होती हैं, तो इस वजह से वीडियो बनाने का मन नहीं करता। लेकिन आज जब मेरा वर्क फ्रॉम होम शुरू हुआ, क्योंकि अभी आपको पता ही है दिल्ली में सैटरडे संडे का अभी वीकेंड ऑफ, वीकेंड अभी कर्फ्यू चल रहा है, तो इस वजह से अभी हमारा वर्क फ्रॉम होम भी चल रहा है। तो इस वजह से जब मैंने सुबह ही उठा, क्योंकि ऑफिस का वर्क हमारा वही दस से हमारा पाँच हमारा ऑफिस का समय होता है, तो उस उस टाइम उस टाइम हम ऑफिस का वर्क करते हैं।
लेकिन यह है कि हम सब चीज़ ऑर्गेनाइज वे में काम करके अपने काम को भी इसके अंदर यूट्यूब पर भी वीडियो बना लेते हैं उस बीच में। तो इसी में एक चीज़ मैं और ऐड ऑन करना चाहता हूँ, वो है मिनी प्लांट। अगर भाई आपके पास मिनी प्लांट नहीं है तो भाई लियाना भाई, इससे भी एक पॉजिटिव वाइब्स आती है। जब हरा भरा कोई चीज़ रखी रहती है आसपास तो एक पॉजिटिव वाइब्स आती है, उससे भी कहीं ना कहीं हमें एक मोटिवेशन सी मिलती है, ठीक है। और आपने देखा भी होगा, मैंने देखा है जब सुबह ही सुबह जब गांव के लोग उठते हैं तो उनके आसपास क्या होता है भाई, हरा हरा, किसी के यहाँ पे घास खड़ी है, किसी के यहाँ पे गन्ने लगे हुए हैं, किसी के यहाँ पे गोभी, किसी के यहाँ पे अलग अलग तरीके से जो भी फल सब्जी होती हैं लगी रहती है। तो एक वहाँ से एक नेचुरल सी वाइब्स आती है भाई, एक मतलब एक अलग ही फील आता है काम करने का। वो लोग भाई सुबह चार बजे उठ जाते हैं अपने काम को, डेडिकेटेड होते हैं वो अपने काम को लेकर के, सुबह चार बजे उठ जाते हैं, लेकिन सोते हैं बहुत जल्दी हैं वो। गाँव में आठ से नौ बजे सो जाते हैं सब अपने बिस्तर पर, लेकिन उठने का समय बहुत मतलब तीन से चार, चार बजे तो उठ जाते हैं भाई, मैंने खुद देखा है। और जो भाई कस्बे में रहते हैं वो दस ग्यारह बजे सोते हैं और उनका जो उठने का है वो सात से आठ बजे उठ जाते हैं। लेकिन अगर मैं शहर की बात करूं तो भाई वो जिस टाइम गांव वाले उठते हैं, मुझे लगता है गांव शहर वाले उस टाइम तो सोते ही हैं भाई। और जो उठने का समय है उनका भाई वो दस ग्यारह बजे, जिसका ऑफिस है भाई वो तो साढ़े नौ बजे तक रेडी हो जाता है, उसको ऑफिस में अटेंडेंस भी लगानी पड़ती है। लेकिन जो जिनका बिजनेस है या कुछ और वर्क कर रहे हैं तो भाई वो दस दस बारह बारह बजे ग्यारह ग्यारह बजे वो उठते हैं। कोई कोई तो मैंने मेरे ऐसे फ्रेंड है भाई दो दो बजे उठ रहे हैं, दो बजे मुझे मुझे गुड मॉर्निंग बोलते हैं। मैंने कहा भाई गुड मॉर्निंग नहीं, अभी गुड आफ्टरनून हो रहा है। तो ये सब सीन है। तो दोस्तों इस तरह का काम करो भाई, एक आप एक अलग ही मोटिवेट होगे और अच्छी वाइब, पॉजिटिव वाइब्स आएंगे आपके अंदर। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.